नमस्कार दोस्तों, मैं डीएम पंडित आपका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। देखिए, आज हम वीडियो बना रहे हैं किससे जुड़ी हुई, KVS से रिलेटेड है। KVS के लिए एग्जाम के लिए MCQ 2023 प्रैक्टिस करने के लिए। जैसे कि आप इंट्रो देख रहे हैं, इतनी मेहनत से इंट्रो बनाया मैंने, ठीक है। आगे वाले पेपर में आए हुए क्वेश्चन है वो पीडीएफ के रूप में सामने वाला अच्छा सा बना दिया बस, ठीक है। तो आज हम प्रैक्टिस करेंगे केवल 10 क्वेश्चंस की, जैसा आपका रिस्पॉन्स होगा उसके अनुसार हम अगले क्वेश्चंस बनाएंगे, ठीक है। तो देखिए, पहला, जैसे कि अंतर्मुखी व्यक्ति और बहिर्मुखी व्यक्ति किसने दिया है, ये युंग ने दिया है, ठीक है। आगे डिस्कस करते हैं, तो पहले क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक, क्योंकि अब आपका उसका टाइम निकल चुका है पढ़ने का। अब आप जितनी प्रैक्टिस कर पाएँ कर लें, ठीक है, जितनी प्रैक्टिस कर सकते हैं वो कर लें, ठीक, क्योंकि अब पढ़ने का टाइम जा चुका है, ठीक, प्रैक्टिस कर लो जितनी कर पाओ। अब देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम के पठार का कारण नहीं है। अधिगम का पठार क्या होता है, जैसे कि अधिगम का पठार क्या है, जैसे कोई बच्चा पढ़ रहा है तो क्या होगा, कभी ज़्यादा नीचे ऊपर नीचे ऊपर होता रहेगा, ठीक है, क्योंकि ये अधिगम का पठार है। तो ये आंसर हो जाएगा इसका विद्यालय का असहयोग अधिगम के पठार का कारण नहीं है। देखो, प्रेरणा की सीमा, जैसे प्रेरणा जितनी होगी बच्चे में उसी के अनुसार वो पढ़ेगा, ऊपर जाएगा, नहीं पढ़ेगा नीचे जाएगा। शारीरिक सीमा, देखो जब शरीर चंगा होगा तो कटौती में गंगा होगा, मतलब शरीर अच्छा होगा तो सब कुछ मस्त होगा। और ज्ञान की सीमा, देखो अब बच्चे का ज्ञान ज़्यादा है तो उसको पढ़ने, जैसे मैंने मैंने पाँचवीं कक्षा अच्छे से पास करी पढ़ी, तो छठी में जब मेरे को पढ़ाया जाएगा तो मैं सीखूंगा तो मेरा अधिगम का पठार ऊपर जाएगा, ठीक है, लेकिन नहीं होगा तो नीचे जाएगा। और विद्यालय का असहयोग, ये तो कोई बात ही नहीं, विद्यालय असहयोग क्यों करेगा भाई, ठीक है। सीखने की मात्र मात्रा तथा समय अथवा प्रयास के परस्पर संबंध का चित्रांकन करने पर जो वक्र प्राप्त होता है उसे हम अधिगम वक्र कहते हैं। अधिगम वक्रों में कभी-कभी देखा जा सकता है कि अधिगम वक्र का कुछ भाग अत्यंत कम उन्नति को प्रदर्शित करता है, नगण्य उन्नति को प्रदर्शित करता है। करने वाले इस प्रकार के अधिगम को अधिगम पठार कहते हैं, ठीक है। अधिगम पठार का मतलब आपको समझ आ गया होगा। चलिए, इसमें एक और चीज़ है, ये अधिगम पठार बनने के कारण हो सकता है जैसे कि अधिगम कर्ता की आवश्यकता, ध्यान, रुचि, उत्साह, वातावरणीय व्यवधान, थकान, मनोशारीरिक सीमा, ज्ञान की सीमा आदि, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक। अधिगम अधिगम अनुभव और प्रशिक्षण के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन है, ये कथन किसने बोला? किसने बोला है कि अधिगम है ना जो, वो क्या है कि प्रशिक्षण और अनुभव के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन। देखो, व्यवहारवादियों के बारे में बात हो रही है तो व्यवहारवादी एक स्किनर भी हैं, स्किनर को तो आप जानते हो, व्यवहारवादी कैनबरे जो नीचे नाम आ रहा है, इनका नाम तो शायद आपने कम ही सुना होगा, कै, कैनबरे जो नाम है, ठीक है। और इसका आंसर है वैसे गेट्स ऑफ व अन्य, गेट्स व अन्य ने क्या कहा है, यही कहा है कि अधिगम है ना जो, वो व्यवहार में परिवर्तन से होता है। तो इसका आंसर पढ़ लेते हैं एक बार, देखिए अधिगम अनुभव और प्रशिक्षण के परिणामस्वरूप व्यवहार में परिवर्तन है। मतलब अधिगम क्या है, जो अनुभव होगा ना हमें और जो प्रशिक्षण होगा मतलब ट्रेनिंग होगी, उन दोनों का जोड़ है, उसके बाद जो परिवर्तन आता है वो अधिगम है। समझ आया? चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हम्म, हम्म, चलिए तीसरा, स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण मापन करता है। जो स्टैन स्टैनफोर्ड बिने प्रशिक्षण है ना, वो क्या मापन करता है? व्यक्ति का मापन करता है। देखिए व्यक्ति का मापन करता है, पढ़ने की दक्षता का मापन करता है, बुद्धि का मापन करता है, उपयुक्त में से किसी का नहीं करता। तो इसका आंसर है सी, ठीक है, बुद्धि का। स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण का बुद्धि मापन परीक्षण है, ठीक है। पर्सनैलिटी, देखो बुद्धि मा, एक तो बुद्धि मापन परीक्षण होता है, एक पर्सनैलिटी मापन परीक्षण होता है, ये दो परीक्षण पेपर में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण बुद्धि का मापन परीक्षण करता है। 1905 में बिने ने अपने सहयोगी साइमन के साथ मिलकर आधुनिक प्रकार से पहली बार सफल बुद्धि परीक्षण किया। तो स्टैनफोर्ड परीक्षण क्या है? स्टैनफोर्ड परीक्षण है, व्यक्ति का नहीं है, पढ़ने की क्षमता का नहीं है, बुद्धि मापन है। देखिए स्टैनफोर्ड, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में लोग जाते हैं पढ़ने के लिए, पढ़ने से क्या होती है, बुद्धि तेज होती है। तो याद रखना स्टैनफोर्ड क्या है, बुद्धि मापन परीक्षण। स्टैनफोर्ड जो यूनिवर्सिटी है वहाँ पे बुद्धि तेज होती है, तो याद रखना स्टैनफोर्ड क्या है, बुद्धि मापन परीक्षण। और 1905 में उन्हें अपने स्टैनफोर्ड बिने साथी के साथ करा था, ठीक है, याद रखना। चलो चौथा देखते हैं। हाँ चौथा क्वेश्चन क्या है, अंतर्मुखी व्यक्ति और बहिर्मुखी व्यक्ति का वर्गीकरण किसने किया? देखिए मैंने क्वेश्चन आपको जो सामने थंबनेल थी उस पर भी दिया था, तो फ्रायड ने नहीं किया, मन ने नहीं किया, युंग ने किया है। देखो अंतर व्यक्ति, युंग ने क्या बताया, दो तरह के व्यक्ति होते हैं, एक होते हैं अंतर्व्यक्ति और एक होते हैं बहिर्मुखी, ठीक है, और तीसरे भी होते हैं उनको बोलते हैं उभयमुखी। चलो आगे देख लेते हैं। देखिए युंग के अनुसार सामाजिक अंतर्क्रिया की दृष्टि से व्यक्ति को तीन भागों में बांटा गया है। युंग ने पहले को बोला अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और तीसरे को उभयमुखी। एक होता है जो अपने अंदर ही रह बातें करता है, अंतर्मुखी होता है जो दूसरों को बात नहीं बता पाता बता पाता। एक होता है बहिर्मुखी जो दूसरों से ज़्यादा बात करता है। एक होता है उभयमुखी जो बाहर के लोगों से भी कंट्रोल कर लेता है और अंदर के लोगों को भी कंट्रोल कर लेता है। अंदर के मतलब कि खुद को भी संभाल लेता है किसी भी सिचुएशन में, तो इसे बोलते हैं अंतर्मुखी। और ये बहि नहीं उभयमुखी, ये सबसे अच्छे वाले होते हैं, ठीक। अब पांचवें क्वेश्चन पे आ गए हम। देखिए जी आप है ना KVS में, देखिए साफ बात है कि जो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेगा ना, अब मौका नहीं है कि आप पुरानी चीज़ें पढ़ते रहें तो टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। अब आप जितनी प्रैक्टिस कर पाएंगे ना उतना ही सही है आपके लिए, उतना ही फ़ायदा होगा। समझ आ रहा है? जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा फ़ायदा होगा आपके लिए। समझ आ रहा है आपको? ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर कर देना, क्योंकि आप जितने मेरी वीडियो पे व्यूज़ आएंगे उतनी के हिसाब से तो मैं मेहनत करके और अच्छे क्वेश्चन लाऊंगा। और ये सारे एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, देखो मैं स्कैन करके लाया हूँ। बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक है आर्थिक तत्व, सामाजिक परिवेश, शारीरिक तत्व और वंशानुगत। देखो बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक पूछे, तो देखो बच्चे के प-, विकास को तो सब कुछ प्रभावित करते हैं, लेकिन सामाजिक विकास को पूछने वाले कारक क्या है, प्रभावित कौन से करेंगे? समाज के कारण तो समाज ही होगा ना यार, सीधी सी बात है। तो समाज के परिवेश के तत्व, बच्चा कैसा अच्छे बोल रहा है, गाली बक रहा है, क्या कर रहा है, ये सारी बातें, ठीक है। अब देखिए, हम्म, सामाजिक विकास के तात्पर्य विकास के उस प्रक्रिया से जिसके द्वारा व्यक्ति अपने सामाजिक वातावरण के साथ अनुकूल करता है, सामाजिक परिस्थितियों के अनुरूप अपनी आवश्यकताओं व रुचियों पर नियंत्रण करता है, दूसरों के प्रति अपने उत्तरदायित्व का अनुभव करता है तथा अन्य व्यक्तियों के साथ प्रभावपूर्ण ढंग से सामाजिक संबंध स्थापित करता है। सामाजिक विकास के फलस्वरूप व्यक्ति समाज का एक मान्य और सहयोगी, उपयोगी तथा कुशल नागरिक बन जाता है। इस प्रकार सामाजिक परिवेश तत्व बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करता है। याद रखना, समझ आया आपको? तो यही चीज़ें होती हैं जो आपको समझनी है, ठीक है। देखिए मैं आपको एक्सप्लेनेशन भी साथ साथ में दे रहा हूँ, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, चलिए देखते हैं निम्न में से कौन सा शारीरिक विकास का एक प्रमुख नियम है। देखो शारीरिक विकास के बारे में जानना है, केवल शारीरिक बोल रहा है और उसके अलावा कुछ और नहीं बोल रहा, तो हमें जानना है इसके बारे में क्या होगा। शारीरिक शारीरिक विकास के एक प्रमुख नियम क्या है? मानसिक विकास से भिन्नता का नियम, ये क्या है? ये तो कुछ अलग ही बोला, मानसिक विकास से भिन्नता क्यों होगी भाई? अनियमितता का विकास, देखो अनियम अनियमितता का मतलब होता है डिसकंटिन्यूटी। डिसकंटिन्यूटी का मतलब ये नहीं होता कि विकास आज होगा दो साल की उम्र में तो तीन साल की उम्र में नहीं होगा, ये मतलब नहीं है। इसका मतलब है ये है कि विकास जैसे दो साल की उम्र में ज़्यादा हुआ तो तीन साल की उम्र में हो सकता है कम हो जाए, फिर चार साल की उम्र में और कम हो जाए, पाँच में एक ज़्यादा हो जाए, ये कुछ भी हो सकता है। तो अनियमितता का ये मतलब होता है। तो कौन सा शारीरिक विकास का एक प्रमुख नियम है? द्रुतगामी का विकास दो तरीके का, कल्पना और कल्पना तो शारीरिक विकास में होती नहीं है, तो अनियमितता का ये होगा। तो इसका एक्सप्लेनेशन हम नीचे देख लेते हैं। देखिए आपको, आप सोचेंगे कि जल्दी जल्दी टाइम वेस्ट हो रहा है ये पढ़ने में तो आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, नहीं भाई, ये समझोगे ना जो, तो पेपर में आपको ये नहीं करना कि कितने ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लूँ, ये करना है कि कितने ज़्यादा मेरे क्वेश्चन सही हो जाए, क्योंकि आपको पता है नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, सभी तुक्का मारेंगे। अब बी आ जाएगा आंसर, अन्य प्राणियों की अपेक्षा मनुष्य के शारीरिक विकास की गति धीमी और अनियमित है। शैशवावस्था में शारीरिक विकास वृद्धि से परिवर्तन तीव्रगामी गति से होता है। बाल्यावस्था में यही गति धीमी हो जाती है, पुनः किशोरावस्था में यह गति तेजी हो जाती है। तो कभी तेज कभी धीमा, कभी तेज कभी धीमा, तो यही चीज़ है, ठीक है। और वो शारीरिक विकास सिर से पैर की ओर और निकट से दूर की ओर होता है, एक को बोलते हैं प्रोमोडिक्सल, ठीक है, याद रखना, स्पेलिंग का मिस्टेक हो सकता है। अब चलिए इसका आंसर दिख रहा है, सॉरी पर मैं क्या करूँ यार, सुविधा थोड़ी कम है ना मेरे पास, फ़ोन से कर रहा हूँ मैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? विकास का सिद्धांत कौन सा नहीं है? अनुकूलित परावर्तन का सिद्धांत, निरंतरता का सिद्धांत, ये भी है, कंटिन्यूटी का भी सिद्धांत है कि हमारा विकास लगातार होता है, ठीक है। और परस्पर संबंध का सिद्धांत है, समान प्रतिमान का सिद्धांत है, बाप की तरह ही बच्चे होते हैं, ठीक है। ए नहीं है इसका, अनुकूलित परावर्तन का सिद्धांत। अब इसका एक्सप्लेनेशन सुनिए, समझ आएगा तभी।
जी, निरंतर विकास का सिद्धांत, परस्पर संबंध का सिद्धांत, समान प्रतिमान का सिद्धांत, वंशानुक्रम का वातावरण का सिद्धांत, परामर्शित लक्षण का सिद्धांत, एका एकीकरण का सिद्धांत, मस्तोन्मुखी का सिद्धांत, केंद्र से निकट और दूर का सिद्धांत, सामान्य से विशिष्ट और प्रतिक्रियाओं का सिद्धांत, व्यक्तिगत का सिद्धांत, विकासक्रम का सिद्धांत आदि विकास के सिद्धांत है। जबकि अनुकूलित परावर्तन का सिद्धांत सिद्धांत अधिगम से संबंधित है कि जब अनुकूल होगा तभी कुछ हो पाएगा। ठीक है, समझ आ रहा है? चलिए चलते हैं, इतना बहुत ये हो गया एक्स पे, अब अगले पे चलते हैं। ये वाला जरूरी क्वेश्चन देखिए, विकास के परिणाम नवीन विशेषता और नवीन योग्यता प्रकट होती है। ये किसने कहा? किसने कहा है कि विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषता, मतलब जब विकास होगा ना तो नई चीजें होंगी और नई योग्यता आएगी। तो किसने बोला ये नई चीजें होंगी और नई योग्यता आएंगी? ये बोला है हरलॉक ने। हरलॉक आंटी ने बोला है, हमारी हरलॉक जो आंटी है ना उन्होंने बोला है। क्या बोला है? जो हरलॉक, हर लो, हर लो लॉक को, हम इसको याद कैसे करेंगे? हर लो लॉक को, जो हमारा ताला है ना उसको क्या कर लो, हर लो। और हम ताले को कैसे चोरी कर सकते हैं? जब हमारे अंदर नई विशेषता आएंगी और नई योग्यता आएंगी। अब चोर में तो फुल एक्सपर्टीज होती है ना, नई नई चीज़ें आती है। तो किसने बोला है कि नई विशेषता आएंगी और नई चीज़ें सीख जाओगे? तो जिसको ताले को तोड़ना आता है या हरना आता है, हरने का मतलब चुराना, ठीक है, हर कर लो लॉक को, लॉक का मतलब ताला, तो नवीन विशेषता है और नवीन योग्यता है। हर लॉक याद रखना, हर लॉक आंटी। तो देखो यहाँ पे भी लिखा है, हरलॉक ने बालक के विकास को प्रभावित करते हुए विकास की प्रक्रिया बालक के गर्भावस्था और मृत्यु तक चलती है, प्रत्येक अवस्था में प्रभावित दूसरे अवस्था पर पड़ता है। इसके अनुसार विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नई नई विशेषता और नई नई योग्यता प्रकट होती है। ठीक है, अगर आप लोग चाहेंगे ना तो मैं, मेरे पास ना बहुत सारी चीज़ें हैं जो बुलेट्स पॉइंट है, केवल आपको बुलेट्स पॉइंट्स के नोट्स भी दे सकता हूँ मैं, अगर आप मेरी वीडियो पे सौ व्यूज़ करवा देते हैं बस, ज़्यादा भी नीचे सौ व्यूज़ चाहिए। देखो हज़ार करोड़ भी नहीं मांग रहा, सौ ही मांग रहा हूँ गरीबी भी। अगर आप किसी दस आदमी को भी शेयर कर देंगे सौ व्यूज़ अपने आप हो जाएगा, और वो भी शेयर कर देंगे तो ठीक है। तो मैं आपको बुलेट्स पॉइंट्स दे दूंगा। बुलेट्स पॉइंट्स ऐसे होंगे, ये क्वेश्चन भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, करीब बुलेट्स पॉइंट्स ही आपको पढ़ने हैं और रिवीजन करने हैं, सौ दो सौ हैं, एक घंटे में हो जाएंगे डेली। ठीक, मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार से कितने प्रभावित किया, मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार से कितने वर्गीकृत किया? तो ड्रेवर ने, थॉर्नडाइक ने, मैकडूगल ने और वुडवर्थ ने। तो इसका अंदर है मैकडूगल। मैकडूगल ने ना जो इंसान के ना मूल प्रवृत्ति उनको चौदह भागों में विभाजित करा है। देखिए, देखो मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्तियाँ परंपरागत और जन्मजात मन, मनोशारीरिक प्रवृत्ति है जो प्राणी को किसी विशेष वस्तु को देखने के लिए और ध्यान के लिए उसको देखकर विशेष संवेगात्मक उत्तेजना और अनुभव और उससे संबंधित एक विशेष ढंग से कार्य करने या ऐसा करने की प्रबल इच्छा अनुभव करने के लिए बाध्य करती है। मैकडोनल्ड मूल प्रवृत्ति वर्गीकरण मौलिक सर्वमान्य है। ठीक है, इन्होंने निश्चित शारीरिक क्रियाओं पर चौदह मूल प्रवृत्ति दी। किसने? देखो मूल प्रवृत्ति, ठीक है, किसने दी? मैकडोनल्ड। तो याद रखना आपको एकदम या, हाँ, याद करने वाले आंसर बता रहा हूँ आपको, ठीक है, याद भी करवा दूंगा यहीं के यहीं। तो देखो मूल प्रवृत्ति एम से होता है और मैकडुगल भी एम से होता है, मूल प्रवृत्ति माँ से, मैकडुगल भी माँ से, ठीक है, मैकडुगल, तो याद रखना आप, ठीक है। मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, आप एक भी शेयर नहीं करोगे लेकिन देखता हूँ यार। किसी दूसरी वस्तु, यार शेयर करने से आप छोटे नहीं हो जाएंगे, शेयर कर दोगे जैसे आप मेरी मदद करोगे तो आपकी तो भगवान मदद चाहेगा, तो क्योंकि हम तो फ्री में ही मेहनत कर रहे हैं ना आपके लिए, मेरी भी कुछ भला हो जाएगा। किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है, यह कथन है डमीवल का, मन का, रॉस का, मैकडुगल का। देखिए क्वेश्चन क्या है, किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है। अवधान का मतलब बहुत ज़्यादा जोर है, ठीक है। तो ये किसने किसने बोला है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डम डमीवल ने, डम डमविल ने, डमविल नाम है इनका, डमविल। ये तो आपने पहली बार सुना होगा तो मैं बता देता हूँ, डमविल नाम है इनका, इनका आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। देखिए किसी दूसरी वस्तु पर अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है डम्बीवल के अनुसार, ठीक है। तो मतलब किसी एक वस्तु पर आपने अपेक्षा दूसरी वस्तु पर, ए, ए, अपेक्षा एक वस्तु पर, या किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है। अवधान मतलब हमारा नियंत्रण है उसके ऊपर, ठीक है। तो ये डम डम्मीवल ने कहा है, डमविल ने कहा है, डमविल याद रखना, डमविल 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 ने क्या कहा है कि हमें दूसरी वस्तु पे जो ए, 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 देखते हैं ना, मतलब ये उसको फोकस करने की कोशिश करते हैं, उससे पहला पहली वस्तु पे फोकस कर ले जिसको हम जानते हैं, तो ये अवधान हो जाएगा, वो हमें याद रहेगा जो भी होगा, ठीक है। अब देखिए यही था आज के लिए इतना, और ये वाला आंसर अब आप दे दो। देखो ये आपका एक क्वेश्चन था, ठीक है। अंतर्मुखी व्यक्ति और बहिर्मुखी व्यक्ति किसने कहा? युंग ने कहा। युंग मतलब यंग आदमी ने कहा। यंग आदमी ने क्या कहा, जो अंतर व्यक्ति और बहिर्व्यक्ति है ना, वो वर्गीकरण किया है। यंग आदमी ने क्या करा, देखो बच्चे तो कर नहीं पाएंगे और बूढ़ों को मतलब नहीं है, तो यंग आदमी क्या करेगा, यंग, युंग, युंग ये रहे युंग साहब, युंग ने क्या कहा, अंतर व्यक्ति और बहिर्व्यक्ति, समझ, जिनके अंदर दोनों गुण है, याद रखना, ठीक, समझ आया। तो आज के लिए इतना ही। अगर आप मेरी वीडियो शेयर करेंगे तो मैं आपको बुलेट्स पॉइंट्स भी दूंगा, दो सौ, मेरे पास सौ दो सौ बुलेट्स पॉइंट्स है, बस उसको आप याद करना है। हर पेपर में आए वो, चाहे यूपी टेट हो, सी टेट हो, KVS हो, ठीक है, मैं एनवीएस और KVS की तो भरमार है, ठीक है, बुलेट्स पॉइंट्स की। अगर आपको चाहिए तो आप मेरी बस वीडियो शेयर करो, तभी दूंगा मैं वीडियो बना के। बाकी आपकी मर्जी है, अच्छी लगे तो शेयर करना, वरना मत करना। धन्यवाद।